अस्सलाम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। सर हमने अपनी अब तक की क्लासेस में ये देख लिया कि ऑडिट होता क्या है और ऑडिट करवाया क्यों जाता है। सर सिंपल इसकी समरी ये है कि ऑडिट करवाया इसलिए जाता है ताकि मेरे यूज़र ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का कॉन्फिडेंस जो है वो इन्हेंस हो सके। तो अब तक की मेरी दो एग्जांपल्स में आपने देखा था कि एक यूज़र जो है, एक यूज़र जो है जो बैंक था, दूसरा यूज़र जो है शेयर होल्डर था। क्योंकि क्योंकि मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, इन्वेस्टर एक अलग बंदा है, कंपनी को चलाने वाले अलग लोग हैं, दैट इज कॉल्ड मैनेजमेंट, उसको गवर्न करने वाले लोग कौन है, डायरेक्टर्स। अब एक और चीज़ सिखा देता हूँ, फिर हम अपने ऑडिट को असल शुरुआत पे लेके चलते हैं, असल उस कहानी पे लेके चलते हैं कि जैसे ऑडिट शुरू किया जाता है, किया जाता है। पर एक और एग्जाम्पल देने के बाद एक एग्जाम्पल और दे रहा हूँ। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि मेरा जो यूज़र ऑफ एफ एस है, मेरा बच्चों जो यूज़र ऑफ एफ एस है, यूज़र, वो मेरा प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर भी हो सकता है। कौन हो सकता है भाई? प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर। बात समझिएगा भाई, मैंने कहा कि अगर मेरे पास कुछ पैसे आ गए तो मैं कहूँगा कि भाई मैं इसको आइडल क्यों रखूं, मैं कहीं इन्वेस्ट कर देता हूं, किसी कंपनी के शेयर्स परचेज कर लेता हूं। अच्छा, अगर मुझे किसी कंपनी के शेयर्स परचेज करने होंगे तो मैं क्या देखूंगा सर? उसके एफएस देखूंगा। मैं क्या देखूंगा? उसके एफएस देखूंगा। जब मैं उस कंपनी के एफएस देखूंगा तो आपको नहीं लगता कि ये एफएस मेरे लिए रिलायबल होने चाहिए? ये एफएस मेरे लिए क्या होने चाहिए? रिलायबल होने चाहिए। और बच्चों ये रिलायबल कब होंगे? जब ये ऑडिटेड होंगे, ऑडिट हुए हुए होंगे। तो मेरा डिग्री ऑफ कॉन्फिडेंस इस कंपनी में क्या होगा? ज्यादा हो जाएगा। क्यों? मैं बोलूंगा भाई मैं एक ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देख के ये डिसाइड करूंगा कि क्या मैं इस कंपनी में इन्वेस्ट करूं या ना करूं। अब लेट से मैं तो अगर बात, बात बताऊं, अगर तुम्हें अगर इस कंपनी का ऑडिट नहीं हुआ हुआ होता लेट से, तो क्या आप ये बात कह सकते हैं, क्या आप ये बात कह सकते हैं कि यूजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का डिसीजन गलत हो सकता है अगर ये फिगर सही ना हो? मैं देखूं कि वाह यार बेहतरीन ईपीएस आ रही है, वाह यार बेहतरीन इसके जो है पे आउट्स हैं, वाह यार बेहतरीन इसके कैश फ्लोज हैं, तो मैं तो ये कह रहा हूँ कि भाई ये तो बेहतरीन कंपनी है, इसमें इन्वेस्ट कर दो। जबकि हो सकता है कि वो जेन्युइन प्रॉफिट ना हो, वो फेक सेल्स बुक करके प्रॉफिट को ओवर स्टेट किया गया हो, अपनी कॉस्ट को कम से कम किया हो, डेप्रिसिएशन सही बुक ना किया हो, ये सारी चीजें गलत हुई हुई हो, जिसको देख के मैं खुश हो जाऊं, मैं बोलूं हाँ यार ये तो बेहतरीन कंपनी है, इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो क्या मेरा डिसीजन, क्या मेरा डिसीजन, इसको हम ऑडिट की जबान में कहते हैं इकोनॉमिक डिसीजन ऑफ यूजर्स को मैं क्या कहता हूं? इकोनॉमिक डिसीजन ऑफ यूजर। ये जार्गन है जो आपने एक एक करके सीखना है मेरे साथ। क्या मैं कह सकता हूं कि इकोनॉमिक डिसीजन ऑफ यूजर जो है वो इन्फ्लुएंस हो जाएगा जो कि वो ले रहा है इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बेस के ऊपर। अगर वो चीज़ सही हो जाती है एफएस में, लेट्स से अगर मैं कह रहा हूँ कि डेप्रिसिएशन बुक हो जाता तो प्रॉफिट दो गुना गिर जाता, तो दो गुना गिर जाता तो क्या मैं कह सकता हूँ कि दो गुना प्रॉफिट के गिरने के बाद मैं इस कंपनी में कभी इन्वेस्ट ही नहीं करता? तो क्या मैं कह सकता हूँ कि मेरा डिसीजन इन्फ्लुएंस होता, इम्पैक्ट हो जाता अगर ये चीज़ें सही होती। तो इस चीज़ को सही कैसे किया जाता है, करवाया जाता है सर? जब उसका ऑडिट होता है। बात समझ आती है? तो सीखने की बात यहाँ पर ये थी कि sir user of financial statement is not only the existing investor, it can be the potential investor, prospective investor. ये बात आपको समझ आनी चाहिए। चलें जी, अब सर अपनी ऑडिट की असल कहानी को शुरू करते हैं। अब मैं अगर आपको ये बात बताऊं, मैंने ऑडिट को एक साइकिल में ब्रेक किया है जिसको मैं कहता हूं Audit साइकिल। जैसे प्रैक्टिकल लाइफ में ऑडिट शुरू होता है, जहां पे आके खत्म होता है, वो सारी चीजें मैंने आपको सिखानी है उसी सीक्वेंस में जिस तरीके से प्रैक्टिकली ऑडिट होता है और जो आपके इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग में लिखा हुआ है उसी सीक्वेंस के अंदर, ना कि आपकी बुक की सीक्वेंस के अंदर। बट हाँ, हम एक काम लाजमी करेंगे कि हम जो टॉपिक करेंगे मैं आपको मार्क करा दूंगा कि आपकी बुक में यहाँ है, मेरी बुक में यहाँ है, क्योंकि मेरी बुक जो डिज़ाइन हुई हुई है वो हुई हुई है आयजा के तहत। ये बात आपने अपने भेजे में फिक्स करनी है। अच्छा खैर, मेरे पास एक क्लाइंट आया, क्लाइंट बोले तो कंपनी, एक कंपनी आई, मुझे कहती है कि भाई मुझे आपसे ऑडिट करवाना है। मैंने कहा भाई आपको मुझसे ऑडिट क्यों करवाना है? वो कह रहा है कि भाई आप चार्टर्ड अकाउंटेंट है, आप ही के पास लाइसेंस है ऑडिट करने का, कोई और नहीं कर सकता। तो मैं उसको फौरन से हाँ नहीं कहूंगा कि हाँ भाई बिस्मिल्लाह हम अभी ये अस्तीने चढ़ाई पहुंच गए ऑडिट करने के लिए, ऐसा नहीं होता। वो कहता ये है कि before you do audit, before you do audit आपने उसके एक्सेप्टेंस के लिए कुछ काम करने, कुछ प्रोसीजर परफॉर्म करने, कुछ एतमाद करने। सर ये बात नहीं समझ आई, आई वी रोजी को कौन ठुकराता है भाई? ऑडिटर को बोला गया, ऑडिटर को बोला गया इंसान का बच्चा बन के तुम किसी क्लाइंट के ऑडिट को एक्सेप्ट करने से पहले, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, वो कह रहा है किसी क्लाइंट के ऑडिट को एक्सेप्ट करने से पहले आपने कुछ प्रोसीजर्स परफॉर्म करने हैं, कुछ काम करने हैं। वो कौन से प्रोसीजर्स हैं जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं क्लाइंट एक्सेप्टेंस प्रोसीजर्स। क्या कहता हूं? Client acceptance procedure. अब ये है क्या, जरा बात समझिएगा। क्लाइंट एक्सेप्टेंस प्रोसीजर्स के अंदर आप जो है कुछ फॉर्म्स भरते हैं। हम जैसे ईवाई में कुछ फॉर्म्स भरते हैं, मैं अपनी एग्जांपल दे रहा हूं। ईवाई के अंदर हमसे पूछा जाता है कि इस क्लाइंट पे क्या आपके कोई शेयर्स हैं, इस क्लाइंट पे क्या कोई आपके शेयर्स हैं? मैंने बोला नहीं है। मैंने कहा इस क्लाइंट पे कोई आपकी बीवी है? कोई क्या मतलब? मैंने बोला एक ही बीवी वो नहीं है इस क्लाइंट के ऊपर। तो मैंने कहा क्या कोई आपके फैमिली रिलेशनशिप है?
फैमिली रिलेशनशिप हमने बोला वो भी नहीं है। अच्छा तो मैंने कहा भाई आप ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग इतनी पंचायत क्यों है? वो कह रहा है कि आप उस कंपनी का ऑडिट सिर्फ एक ही सूरत में कर सकते हैं जब आप उस कंपनी से इंडिपेंडेंट हैं। जब आप उस कंपनी से इंडिपेंडेंट हैं, इसको मैं कहता हूं ओवरऑल बेसिस पे एथिकल रिक्वायरमेंट्स। इसको मैं क्या कहता हूं? ओवरऑल बेसिस पे एथिकल रिक्वायरमेंट्स। तो वो यही कह रहा है, बात समझिएगा, वो यही कह रहा है कि भाई आपने किसी भी इदारे के ऑडिट को एक्सेप्ट करने से पहले ये देखना है कि क्या आप इंडिपेंडेंट हैं, जिसको हम कहते हैं क्या है, क्लाइंट एक्सेप्टेंस प्रोसीजर्स। कंटिन्यूस बताता हूं अभी। अभी मैंने किसकी बात की? क्लाइंट एक्सेप्टेंस प्रोसीजर। वो बोलता है कि भाई आप बेशक बिस्मिल्लाह आप ऑडिट करें, तो ऑडिट करने से पहले आप ये चेक करें, अपने आप से सवाल करें क्या आप उस इदारे से इंडिपेंडेंट हैं, जिसको हम ऑडिट की जबान में कहते हैं एथिकल रिक्वायरमेंट्स। जिसको हम क्या कहते हैं? एथिकल रिक्वायरमेंट्स। आप एथिकली उस कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकते जिस कंपनी में आपका अपना स्टेक लगा हुआ है। तो आप कोई गलती पकड़ के बोलेंगे नहीं यार सही है जाने दे, क्योंकि आप बोलेंगे प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो, और अगर प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो आपको अपना अल्टीमेट बेनिफिट मिलेगा। अगर आपकी बेगम वहाँ पे सीएफओ है तो आप बोलेंगे भाई अगर जितना प्रॉफिट होगा उसको बोनस मिलेगा, बोनस मिलेगा, घर पे पैसा आएगा। तो ये सारी चीज़ें आपस में रिलेट हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि आपका अपना पर्सनल मफाद आ जाएगा, जिसको हम ऑडिट की जबान में कहते हैं सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट। पहली बात आपको समझ आती है कि मैं किसी भी इदारे का ऑडिट एक्सेप्ट नहीं कर सकता जब तक मैं ये चेक कर लूं कि क्या मैं एथिकल हूं या नहीं हूं, क्या मैं इंडिपेंडेंट हूं या नहीं हूं। This is called ethical requirements. तो वो क्या कह रहा है? Before you accept any audit, before you accept any audit, you need to perform client acceptance procedures. और क्लाइंट एक्सेप्टेंस प्रोसीजर्स के अंदर आप कुछ डॉक्यूमेंटेशन करते हैं जिसमें आप ये हल्फ उठाते हैं कि मेरा इस कंपनी के अंदर कोई भी स्टेक नहीं है, मेरा इस कंपनी के अंदर कोई भी स्टेक नहीं है, ना मेरा कोई पर्सनल और फैमिली रिलेशन है, ऐसा कोई भी सीन नहीं है, ऐसा कोई भी सीन नहीं है, ये मैं आपको बता रहा हूं। बात क्लियर है? अच्छा भाई, अब आते हैं क्लाइंट कंटिन्यूएंस प्रोसीजर पे। हो सकता है कि आपका वो जो क्लाइंट है उसका दूसरा साल हो, आपका वो जो क्लाइंट है उसका कौन सा साल हो सर? दूसरा साल हो। सर दूसरे साल का मतलब क्या है बच्चों? दूसरे साल का मतलब ये कि आपने पहले साल जब इसका ऑडिट किया था, लेट से 2022 में, तो आपने क्लाइंट एक्सेप्टेंस प्रोसीजर परफॉर्म किए थे, ना आपकी बेगम वहां पे काम कर रही थी, ना आपका कोई पर्सनल मफाद था, ना कोई आपका दोस्त था, ना कोई आपका बाप वहां पे था, कुछ भी नहीं था। पर हुआ ये कि अगले साल, अगले साल जब एक साल का आपने ऑडिट खत्म किया तो अगले साल आपकी बेगम की वहां पे जॉब हो गई। तो मुझे बताओ क्या ये चीज़ एक, एक बार चीज़ चेक करनी है? नहीं, आपने अगर ऑडिट करना है तो you need to be independent throughout the engagement period. Engagement period का मतलब होता है कि जब आप ऑडिट कर रहे हैं उस पूरे पीरियड में आपको इंडिपेंडेंट रहना है, आपका कोई पर्सनल मफाद वहां पे होना नहीं चाहिए। तभी तो मैंने आपको कल की क्लास में सिखाया था कि एक बंदा ऑडिट तब कर सकता है जब वो इंडिपेंडेंट हो, क्योंकि इंडिपेंडेंट बंदा ही ऑडिट सही करेगा, तभी डिग्री ऑफ कॉन्फिडेंस यूजर का एनहांस होगा।
अदरवाइज एक चीज़ उनके पास गलत जाएगी तो उनका डिसीजन भी गलत हो जाएगा जिसके पर जिम्मेदार आप होंगे। बात समझें तो एक जिम्मेदारी वाला काम है, इसलिए वो कह रहा है। अब आप इस बात को समझें कि क्लाइंट एक्सेप्टेंस प्रोसीजर क्या है कि आप पहली बार ऑडिट करने जा रहे हैं। कंटिन्यूअस प्रोसीजर क्या है कि रिकरिंग ऑडिट है। रिकरिंग ऑडिट मतलब दूसरी बार भी आप ही कर रहे हैं, दूसरा साल कर रहे हैं, पर फिर आप चेक कर लें कि कोई ऐसा तो नहीं है कि कोई थ्रेट आ गया हो। थ्रेट का मतलब ये है कि वो धमकी उनकी नहीं, थ्रेट का मतलब ये है ऐसा तो कोई मसला दरपेश नहीं आ गया जिसकी वजह से आप ऑडिट नहीं कर सकते। This is called threat in terms of audit कि भाई एक थ्रेट है टू my independence. Threat है किसकी तरफ? मेरी इंडिपेंडेंस के ऊपर कि मैं इंडिपेंडेंटली काम ही नहीं कर पाऊंगा। पहले बताओ ये बात क्लियर है? तो आए सर डिटेल में देखते हैं क्लाइंट एक्सेप्टेंस और कंटिन्यूअस प्रोसीजर्स। आ जाए जी। सबसे पहले वो कहता है आप देख लें एथिकल रिक्वायरमेंट्स। इसमें सबसे पहली एग्जांपल आ रही है partner does not have any shares of the client, partner does not have relatives in the client, वरना आपको पता है कि वो धमकाती रहेगी और हम बोलेंगे सही है भाई सब सही है, कोई मसले वाली बात नहीं है। तो सर पहली चीज़ तो आपने ये सीख ली मेरे साथ आज की क्लास के अंदर, क्योंकि हम वाकई में एक्चुअल ऑडिट शुरू करने लगे हैं अभी, एक्चुअल में ऑडिट शुरू करने लगे हैं अभी। तो कोई आपसे ऐसे राह चलते पूछे कि किसी भी कंपनी का ऑडिट ऐसे ही मुंह उठा के हो जाता नहीं, आप बोलते हैं कि भाई हम सबसे पहले कुछ काम करते हैं। वो काम क्या है? आप क्लाइंट एक्सेप्टेंस प्रोसीजर्स परफॉर्म करते हैं। और वो क्लाइंट एक्सेप्टेंस प्रोसीजर्स का मतलब क्या है कि भाई आप ये चेक करते हैं, ये एक, एक अमल है ना, एक अमल है ना, एक काम है ना कि आप चेक करते हैं, वो प्रोसीजर का नाम है उसका। आप चेक करते हैं whether we are independent, we do not hold any shares in that company, we don't have any relative in that company, so that we can conclude that we are independent of that company. बात क्लियर है? पहली चीज मैंने आपको सिखा दी किसमें, क्लाइंट एक्सेप्टेंस और कंटिन्यूअस में, और मैंने आपको एक्सेप्टेंस और कंटिन्यूअस दोनों का फर्क बता दिया। I hope this is clear. आगे फिर वो कहता ही है बैकग्राउंड इन्वेस्टिगेशन कर लें क्लाइंट का। अच्छा भाई अब इसका क्या मतलब है, जरा बात समझिएगा। हमने कहा कि भाई चलो आपने पहला चेक लगा दिया कि you are independent, you are ethically correct, you are ethically correct, आपका कोई मसला नहीं है। अब जब आप ने न्यूज़ देखी कि जिस कंपनी के लिए आपको अप्रोच किया गया जा रहा है उसका जो डायरेक्टर है, उसका जो डायरेक्टर है, प्लीज़ सुनिएगा, उसका जो डायरेक्टर है वो आसिफ अली जरदारी है। आप मुझे एक बात बताएं, क्या आप ये कहेंगे कि उसकी गवर्नेंस एक अच्छे बंदे के हाथ में? आप बोलेंगे भाई जब गवर्नेंस ही ऐसे बंदे के हाथ में तो नीचे क्या सही होगा? तो आपको क्या लगता है आप जो भी ऑडिट करने जाएंगे क्या वो सही चीज़ें होंगी या सब फेक या फ्रॉडुलेंट होगा? सर सब फेक या फ्रॉडुलेंट होगा। तो इस केस में कहा जाता है कि ऐसे लोगों का ऑडिट आपने एक्सेप्ट नहीं करना, क्योंकि आपके अपने चार्टर्ड अकाउंटेंसी के प्रोफेशन पे दाग लगेगा। भाई आपको एक चीज़ पता है कि दलदल है तो मैं क्यों कूदूं उसमें? बात समझ आ रही है? तो देखो उसमें क्या लिखा है मैंने, सर लिखा हुआ ये कि बैकग्राउंड इन्वेस्टिगेशन के directors are not involve in any fraud, यानी जो सीनियर मैनेजमेंट है उनकी प्रैक्टिसेस क्या है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग प्रैक्टिसेस क्या है, क्या उनके रिलेटेड कोई ऐसी न्यूज़ तो नहीं है कि उनके ऊपर नैब वेब के केसेस चल रहे हों।
तो हमारी तो ईवाई में ऐसी पूरी टीम है जो ये रिसर्च कर रही होती है, तो वो हमसे पूछती है भाई बताओ इस कंपनी का, इस क्लाइंट के डायरेक्टर कौन है, उसमें डालते हैं, सीनियर मैनेजमेंट के नाम डालते हैं, वो खुद ही ग्लोबल वॉच लिस्ट की एक चेकलिस्ट चला के मुझे दे देता है कि हाँ भाई ये लोग क्लीन है, इनके ऊपर कोई केसेस नहीं चल रहे, अगर चल रहे होते हैं तो वो सामने आ जाते हैं, उनकी नौयत भी पता लग जाती है। तो यार खुद बताओ मुझे, मैंने तुम्हें पहली क्लास में सिखाया था, यही तो वजह थी, यही तो वजह थी मेरी जान, यही तो वजह थी पहली क्लास में सिखाने का स्ट्रक्चर कि भाई डायरेक्टर्स अलग होते हैं, मैनेजमेंट अलग होती है और एम्प्लॉयज अलग होते हैं। यही तो बताया, कंपनी को चलाती मैनेजमेंट है, अकाउंट्स बनाता फाइनेंस डिपार्टमेंट है, फिर उसको सीएफओ देख रहा होता है, उसको अप्रूव डायरेक्टर्स कर रहे होते हैं, पर जिसने अप्रूव करना है वही चोर है, तो भाई फिर बचा क्या? गवर्नेंस किस चीज़ की? बात समझ आ रही है? तो खैर आपने इस बात को अपने भेजे में रखना है कि भाई आप किसी कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकते। I am continuously emphasizing on this point कि आप किसी कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकते जब तक आप कुछ क्लाइंट एक्सेप्टेंस के काम परफॉर्म नहीं कर लेते। वो काम क्या है ये चेक करना कि आप एथिकल हैं या नहीं, आपके कोई शेयर्स तो नहीं है, आपका कोई पर्सनल डायरेक्ट इंटरेस्ट तो नहीं है, आपकी कोई बेगम वहाँ पे तो नहीं है, ये सारी चीज़ें। फिर दूसरी चीज़, ये काफ़ी नहीं है, आपने अपना चेक किया, आप क्लीन निकले, सामने देखो, सामने की जो गवर्नेंस है, टॉप मैनेजमेंट है, क्या वो एथिकल है या नहीं है। अगर ऐसा नहीं है कि पांच वक्त की नमाजी हो ये जाके चेक करो, देख रहे हो मस्जिद के बाहर क्या सही बैठा हुआ है नहीं बैठा हुआ, क्या सही तरीके से सलाम फेर रहा नहीं फेर रहा, ऐसा नहीं है भाई। आपने उनकी इंटेग्रिटी को चेक करना है, आपने उनकी इंटेग्रिटी को चेक करना है। आपने लेट से भाई मार्केट में बैठे होते हैं ना, आप लोगों से मशवरा करते हो, पूछ लेते हो यार ये लोग कैसे हैं, ये सारी चीज़ें हैं। जैसे हम शादी से पहले भी रिश्ते के पहले पूछते हैं ना यार ये बंदा कैसा है, बंदी कैसी है, तो ये सारी चीज़ें, this is called background investigation. हाँ कहने से पहले चेक कर लो कि सामने वाला बंदा सही है इटसेल्फ या नहीं है। बात समझ आ रही है? तो देखो ये बात तो क्लियर कट बता दी आपके इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग ने कि आपने अपने आप को किसी ऐसी चीज़ के साथ एसोसिएट नहीं करना जो आपको डे वन पे पता है कि गलत होगी। बात क्लियर है? तो सर तीसरी चीज़ वो कहता ये है कि भाई knowledge and competence and skill. अब फिर आपके ऊपर एक बात आई, वो क्या ही रहा है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बड़ी बेहतरीन एग्जाम्पल है, सुनना। वो क्या ही रहा है कि भाई आप ये भी मेक श्योर करें, और बहुत सुकून से समझिएगा, आप ये भी मेक श्योर करें क्लाइंट एक्सेप्टेंस, अभी आपने एक्सेप्टेंस अपनी हामी नहीं भरी, आप बोलने नहीं कर रहा एक्सेप्ट, पहले ये चीज़ें करूंगा। आपने अपने आप को चेक किया कि भाई मैं इंडिपेंडेंट हूँ, मैं एथिकल हूँ, ओके। दूसरा, सामने वाले कंपनी का बैकग्राउंड चेक, उनके ओनर्स का, उनके डायरेक्टर्स का, ये सारी चीज़ें। दूसरी चीज़ क्लियर हो गई। तीसरी चीज़ बहुत सुकून से समझिएगा, तीसरी चीज़ वो कह रहा है कि भाई आप देखें क्या आपके पास नॉलेज, कॉम्पिटेंस एंड स्किल्स हैं। लेट से आपके पास ऑडिट आया एक बैंक का, सही है जी, आपके पास नॉलेज एक, एक ऑडिट आया बैंक का, आप अभी रिसेंटली क्वालिफाई हुए हैं, आप बेशक कॉम्पिटेंट होंगे पर आपके पास इतनी एक्सपर्टीज नहीं है कि आप 1600 ब्रांचेस का ऑडिट कर पाओ। आपने कभी उनके प्रोसेसेस नहीं देखे, आपने समझा ही नहीं है कितनी लॉज एंड रेगुलेशन की कंप्लायंस होंगी, वो तो कुछ भी कर जाएंगे तो आपको तो कुछ पता भी नहीं लगेगा।
तो भाई क्या मैं ये कह सकता हूँ कि वो आपने उस कंपनी का ऑडिट एक्सेप्ट करने से पहले ये देख लेना है कि क्या आप उस लायक भी हो कि उस कंपनी का ऑडिट कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। अब लेट से मैं एग्जांपल दूं आपको, मैं जब ईवाई गया तो मुझे इंश्योरेंस का क्लाइंट जो है अलॉट कर दिया गया, इंश्योरेंस का क्लाइंट। अच्छा, I was new to the firm, मैंने इंश्योरेंस पहली बार करना था क्लाइंट। अब पार्टनर मेरे साथ बैठा और उसने पार्टनर ने मुझे पूरी ब्रीफिंग दी, इसमें ये होता है, डायरेक्टर ने मुझे ब्रीफिंग दी, इसमें ये होता है, इसमें ये होता है, इसमें यही चीज़ें देख लेना, ये लॉज एंड रेगुलेशन पढ़ लेना, देख लेना। तो मैंने कुल मिला के कोई दो महीने डेढ़ महीना सिर्फ इस पर लगाया कि इंश्योरेंस का बिजनेस चलता कैसे, उसकी अकाउंटिंग कैसे होती है। अगर तुम्हें अकाउंटिंग ही नहीं आती तो चेक क्या करोगे भाई? इंश्योरेंस का अगर तुम्हें I F R S ही नहीं आता, I F R S four हो गया, I F R S seventeen हो गया, तुम्हें नहीं आता तो तुम चेक क्या करोगे भाई? तुम्हें आती ही नहीं है, तुम्हें अकाउंटिंग नहीं आती। अब एक क्लाइंट, एक कंपनी, उसके ऊपर लीजेज है, सही है जी, तो I F R S सोलह तुम्हें आना चाहिए ना, तो चेक कैसे करोगे अकाउंटिंग सही हुई भी या नहीं हुई? वो तो कुछ भी एंट्री मारेगा। बात समझ आ रही है? तो वो कह रहा है कि भाई आपके पास necessary knowledge, competence and skills होने चाहिए, अगर नहीं है तो आप मना कर दो, बोलो भाई नहीं यार सॉरी मुझसे हो ही नहीं सकता। क्योंकि अगर आपने, फिर रिपीट कर रहा हूँ, अगर आपने ऐसे क्लाइंट का ऑडिट एक्सेप्ट किया, even though you are ethical, even though you are ethical, सामने वाले का बैकग्राउंड चेक भी क्लियर है, पर आपके पास इतनी इस्तिताअत ही नहीं है, आप केपेबल ही नहीं है कि ऑडिट कर पाए, तो आप चेक नहीं करेंगे ना, तो आप तो फिर एक गलत चीज़ जारी होगी मार्केट में, फिर गलती आपकी होगी, क्योंकि आपने तो सही तरीके से ऑडिट ही नहीं किया होगा, क्योंकि you don't have that knowledge. बात समझ आ रही है? तो वो यही कह रहा है कि भाई अप्रोप्रिएट नॉलेज, कॉम्पिटेंस, स्किल होगा तब हाँ कहना। तो अब लेट से जो मेरे पार्टनर थे उनके पास तो कोई बीस पच्चीस साल का एक्सपीरियंस है, तो उन्होंने मुझे गाइड किया, मुझे इक्विप किया, फिर मैंने टीम को समझाया, तो हमने फिर ऐसे ऑडिट किया। पर I was well prepared before going to the audit, trainings ली, सही है जी, हमारी ईवाई के पोर्टल पे ट्रेनिंग्स मौजूद है, वो सारी लेके समझ के, सोच समझ के, अकाउंटिंग सीख के फिर गया, मेहनत लगी पर सीखा। तो वो यही कह रहा है कि भाई अगर नॉलेज एंड स्किल नहीं है, अगर आप उसको एक्वायर कर सकते हैं, एक्वायर करके फिर भले बेशक हाँ कहें, पर उससे पहले आप हाँ नहीं कह सकते। तो क्या आपको ये बात समझ आती है सर? क्या आपको ये बात समझ आती है कि भाई auditor has sufficient knowledge of the industry in which client operates. अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो आप ऑडिट नहीं कर पाएंगे, तो वो चीज़ गलत होगी, फिर जो यूज़र है इसका, उसका जो डिसीजन है वो इन्फ्लुएंस हो जाएगा, हो सकता है वो डिसीजन गलत हो जिसके जिम्मेदार पर आप होंगे। बात क्लियर है? तो सर समझने की बात यह है कि हमने अभी तक, हमने अभी तक जो भी ये सीखा ऑडिट करना, क्या हमने ऑडिट शुरू कर लिया? नहीं सर, ऑडिट हमने अभी शुरू नहीं किया। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग तो आपको ये कह रहा है बेटा ऑडिट शुरू करने से पहले ये देख लो क्या तुम इसका ऑडिट कर भी सकते हो या नहीं, तुम्हें अलाउड है या नहीं है। तो पहली कंडीशन क्या है? पहली कंडीशन क्या है? You have to be ethical. दूसरी कंडीशन क्या है कि सामने का बैकग्राउंड इन्वेस्टिगेशन चेक क्लियर हो। तीसरी कंडीशन क्या है? आपके पास appropriate knowledge, skill and competence होनी चाहिए। सबका जवाब हाँ आ जाता है तो आप आगे बढ़ेंगे, बोलेंगे हाँ यार मैं इस कंपनी का ऑडिट कर सकता हूँ। ये बात क्लियर है? और मैं अगर आपको एक बातों बातों में मज़े की बात बताऊं, ये जो मैंने आपको तीन चीज़ें बताई हैं, this is only a summary.
इसकी पूरी अलग से सीफेप सिक्स के अंदर बुक है जिसको आपको याद करना होता है, आपको समझना होता है, जिसका नाम है एथिक्स, कोड ऑफ एथिक्स। ये आपका अलग से एक चैप्टर है, तो उसको हम ऑल टुगेदर अलग से भी देखेंगे, बट अभी तो एक ओवरव्यू है ना, ओवरव्यू है ना एक ऑडिट साइकिल का। बात समझ आ रही है? तो सर आज के बाद आपसे कोई पूछे, रिपीट कर रहा हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, रिकॉल करवा रहा हूँ, बात समझिएगा। आज के बाद आपसे कोई पूछे ऑडिट होता क्या, तो आप बोलेंगे official examination of financial statements. पहली चीज ऑडिट होता क्यों है, तो आप बोलेंगे to enhance the degree of confidence of the users of the financial statements. मैं आपसे पूछूं who are the users of the financial statements, तो आपका जवाब आएगा sir it can be bank, it can be existing shareholders, it can be potential shareholders, जो उसको देख के इन्वेस्ट करेंगे। और अगर इसमें कोई गलती हुई तो उनका डिसीजन भी गलत होगा, फिर जिसके जिम्मेदार आप होंगे। फिर वो कहता है कि अगर ऑडिट करना चाहते हो तो आपने ऑडिट ऐसे ही एक्सेप्ट नहीं करना, you need to perform some client acceptance procedure, जिसके अंदर आप देखेंगे अपनी एथिकल रिक्वायरमेंट्स। मैं इसलिए क्यों कह रहा हूँ बार बार ताकि याद हो जाए। आप देखेंगे सामने वाले का बैकग्राउंड इन्वेस्टिगेशन करेंगे क्या सब सही है या नहीं है, और फिर ये देखेंगे कि क्या आप इस काबिल हैं कि आप ऑडिट करते हैं, आपके पास अप्रोप्रिएट नॉलेज, स्किल, कॉम्पिटेंस है या नहीं है। और इन सबको मैं कहता हूँ ये कवर करेंगे हम कोड ऑफ एथिक्स में इन वेरी डिटेल। बात समझ आती है सर? आज की क्लास को इतना रखते हैं और फिर अगली क्लास से हम अगले पड़ाव पर चलेंगे। जज़ाकल्लाह।